सिचुएशन जम्मू कश्मीर की बहुत अच्छी बनी हुई है 2019 के बाद। टारगेट किलिंग एक इशू है, मेन इशू है इस टाइम, उसको एलजी सरकार देख भी रही है, केंद्र सरकार भी उसको मद्देनज़र रख रही है कि लोगों को भड़काने का काम अगर कोई कर रहा है तो वो हमारे पुराने यहाँ के जो सीएम रह चुके हैं वो कर रहे हैं। हर दिन हम देख रहे हैं मीडिया की रिपोर्ट्स आ रही हैं कि टूरिस्ट बड़ा कंफर्टेबल फील कर रहा है, उनको लग रहा है कि अब कोई पत्थरबाजी नहीं हो रही और वहाँ के लोकल्स जो हैं वो भी उनका मान सम्मान बड़े अच्छे से कर रहे हैं। तो ये एक पॉजिटिव वे देखने को मिल रहा है। हम लोगों ने कल महाराजा हरि सिंह जी का एसेशन डे जो हम लोगों ने सेलिब्रेट किया तो कश्मीर में भी वो मनाया गया। तो इतना बड़ा चेंज जो देखने को मिल रहा है, वहाँ के यूथ चाहते हैं कि वो भाजपा का सपोर्ट करें। कितनी ज्वाइनिंग हो रही है कश्मीर से, हम तो कहेंगे कि 50 परसेंट महिलाओं को उनका हक मिलना चाहिए, मगर जो 33 परसेंट की इन्होंने अब शुरुआत की है तो वही 33 परसेंट जो है आरक्षण असेंबली चुनाव में भी मिलेगा। और महिलाएं समाज का अभिन्न अंग हैं, सभी के लिए एक ब्लूप्रिंट तैयार किया गया है। खासतौर से महिलाओं के लिए मोदी जी का एक सॉफ्ट कॉर्नर शुरू से रहा है। भाजपा लगातार जब सरकार नहीं थी तब भी लोगों के साथ जुड़ी थी, प्रोटेस्ट करती थी, तवी का पुल बंद करती थी, जो भी हमारे खिलाफ, पब्लिक के खिलाफ कोई भी डिसीजन हमारी सरकार करती थी पहले की, कहीं ना कहीं उसका प्रोटेस्ट अगर करती थी भाजपा ही करती थी। और लोग यकीन रखें, जम्मू की जनता या कश्मीर की जनता यकीन रखे कि जितने भी डिसीजंस पेंडिंग हैं जो भी पब्लिक वेलफेयर के लिए होंगे वो भाजपा ही करेगी और कोई सरकार नहीं करेगी।
आप देख रहे हैं Young Bites, मैं हूं आपके साथ पूजा ठाकुर। आपको बता रहे हैं कि जिस तरह से जम्मू कश्मीर के हालात बने हुए हैं, अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज जो है लोगों को रिझाने के लिए, लोगों को बताने के लिए कि आखिरकार आपके लिए कौन सी पार्टी काम कर सकती है, उसमें लगी हुई है। वहीं पर अगर बात की जाए, आज हमारे साथ चर्चा के लिए जुड़े हैं Rajni Sethi जी, जो कि भारतीय जनता पार्टी के स्पोक्स पर्सन है। सबसे पहले इनका स्वागत करते हैं, आपका स्वागत है सबसे पहले।
Thank you Pooja ji.
Rajni ji, मुझे बताइए, जिस तरह से सिचुएशन जम्मू कश्मीर की बनी हुई है, प्रोटेस्ट चल रहे हैं, टारगेट किलिंग हो रही है, कश्मीरीज आ रहे हैं, लगातार जो है उथल पुथल मची हुई है, ऐसे में भाजपा का क्या रोल रह रहा है उसे कंट्रोल में करने के लिए या उसे ठीक करने के लिए?
देखिए, पहले मैं क्लियर कर दूं कि सिचुएशन जम्मू कश्मीर की बहुत अच्छी बनी हुई है 2019 के बाद। ठीक है, ये छोटे मोटे प्रोटेस्ट जो हैं हमारे यूथ कर रहे हैं, टारगेट किलिंग एक इशू है, मेन इशू है इस टाइम, उसको एलजी सरकार देख भी रही है, केंद्र सरकार भी उसको मद्देनज़र रख रही है। कहीं ना कहीं 2019 के बाद जो चेंजेस हुई हैं, आपके सामने 370 और 35 एक जो धारा ख़त्म की गई, कहीं ना कहीं जो कश्मीर के नेतागण थे उनको अपनी कुर्सियाँ खिसकती दिखी और उन्होंने यहाँ हालात थोड़ा सा इस तरीके के करने शुरू कर दिए। और उनकी बयानबाजी जो आ रही है, चाहे वो एनसी के नेताओं की हो या पीडीपी के नेताओं की हो, तो वो कहीं ना कहीं एंटी नेशनल, मैं कहूँ, अब आपने सुना ही होगा जो हमारे एक्स सीएम रहे फारूक अब्दुल्ला जी ने कहा कि टारगेट किलिंग तब तक नहीं रुकेगी जब तक यहाँ पर कोई बातचीत नहीं होती।
जी, बातचीत नहीं होगी।
तो कहने का मतलब ये है कि लोगों को भड़काने का काम अगर कोई कर रहा है तो वो हमारे पुराने यहाँ के जो सीएम रह चुके हैं वो कर रहे हैं। जो हमारे युवा सड़कों पर हैं उनकी चिंता हम लोग लगातार कर रहे हैं, क्योंकि पुरानी सरकारों ने उनका जो निर्णय लिया था कहीं ना कहीं उनके लिए नुकसानदायक रहा। और अभी आपके सामने ना तो यहाँ भाजपा की सरकार है, ना ही अभी कोई हम इन्वॉल्वमेंट एलजी के डिसीजंस में ले पा रहे हैं। एलजी शासन है, जब अपनी सरकार बनेगी, वैसे तो हम लगातार एलजी के कांटेक्ट में हैं, हमारे अध्यक्ष जी बात करते हैं कि एलजी से बात हो रही है कि डेली वेजर्स का इशू, जो प्रोटेस्ट पे हमारे यूथ बैठे हैं उनके इश्यूज़ को जल्द से जल्द सॉल्व किया जाए। मगर आप समझ सकते हैं जब तक अपनी सरकार ना हो, जब तक अपने एमएलए ना हो, तब तक ये डिसीजंस होना नामुमकिन से लगते हैं। तो प्रायोरिटी पे सभी इश्यूज़ हैं।
आपने जिस तरह से 2019 के बाद कहा कि हालात जो है सामान्य हुए और वहीं पर अगर बात की जाए पैंतीस ए और 370 के हटने के बाद आप पर्सनली क्या समझते हैं कि किस तरह का बदलाव आया है?
बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिला। आप देखिए इस बार Tourism कितना कश्मीर में हुआ है, लगातार टूरिस्ट कश्मीर जा रहे हैं, वहाँ हर दिन हम देख रहे हैं मीडिया की रिपोर्ट्स आ रही हैं कि टूरिस्ट बड़ा कंफर्टेबल फील कर रहा है, उनको लग रहा है कि अब कोई पत्थरबाजी नहीं हो रही, और वहाँ के लोकल्स जो हैं वो भी उनका मान सम्मान बड़े अच्छे से कर रहे हैं।
जी।
तो ये एक पॉजिटिव वे देखने को मिल रहा है। दूसरी बात, राष्ट्रभक्ति जो कश्मीर के लोगों में थी, एक दो परसेंट छोड़ के जो लोग पत्थरबाजी में इन्वॉल्व थे, मगर जो कश्मीर के राष्ट्रभक्त लोग थे उन्होंने 15 अगस्त का झंडा फहराया, उन्होंने स्कूलों कॉलेजों में वो झंडा फहराया। कहीं ना कहीं जितने भी हमारे नेशनल फेस्टिवल्स रहे उन्होंने हर फेस्टिवल को मनाया। चाहे कल विलय दिवस की बात करूं, अभी हम लोगों ने कल महाराजा हरि सिंह जी का एसेशन डे जो हम लोगों ने सेलिब्रेट किया, तो कश्मीर में भी वो मनाया गया। तो इतना बड़ा चेंज जो देखने को मिल रहा है, वहाँ के यूथ चाहते हैं कि वो भाजपा का सपोर्ट करें, कितनी ज्वाइनिंग हो रही है कश्मीर से, तो ये ट्रिमेंडस चेंज जो देखने को मिल रही है 2019 के बाद ही मिल रही है।
तो आपने आपका कहना है कि जिस तरह से ज्वाइनिंग जो है बढ़ चढ़ कर हो रही है, कश्मीर से भी हो रही है, आने वाले चुनावों को लेकर महिलाओं की कितनी ज़्यादा भागीदारी रहेगी, उस पर क्या कुछ बातचीत अभी तक हुई है?
देखिए, महिलाएं लगातार राजनीति में काम कर रही हैं और ख़ासतौर से जम्मू कश्मीर में भाजपा में कब से महिलाएं काम कर रही हैं, जब यहाँ सरकार बनाने का कभी सोचा भी नहीं था। तो मुझे लगता है कि पंचायती चुनाव में भी 33% रिजर्वेशन महिलाओं को मिली थी, कॉरपोरेशन में भी 33% मिली है, डीडीसी बीडीसी के चुनाव में भी 33% मिली है और उम्मीद रखनी चाहिए कि असेंबली चुनाव में भी 33% का जो आरक्षण, जो महिलाएं वैसे तो 50% हैं, हम तो कहेंगे कि 50% महिलाओं को उनका हक मिलना चाहिए, मगर जो 33% की इन्होंने अब शुरुआत की है तो वही 33% जो है आरक्षण असेंबली चुनाव में भी मिलेगा। और महिलाएं समाज का अभिन्न अंग हैं। अगर 50% पुरुष हैं तो 50% महिलाएं हैं। किसी भी स्टेट को आगे बढ़ाने का, आपने सुना होगा कि आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने खुद महिलाओं के लिए कहा है कि किसी भी समाज को बढ़ाने का काम अगर कोई कर सकता है तो वो हमारी महिलाएं करेंगी।
महिलाएं कर सकती हैं।
तो ये सोचने वाली बात है कि अगर यहाँ चुनाव होंगे और महिलाओं को उनकी हिस्सेदारी मिलेगी, मुझे लगता है कि जम्मू कश्मीर आगे बढ़ेगा। और जम्मू कश्मीर में जो डिसीजंस काफ़ी समय से नहीं हुए और जो महिलाएँ समझ सकती हैं ग्राउंड में जाके, वो आने वाले दिनों में देखने को मिलेंगे।
जी। तो महिलाओं की बात की जाए, उनके शिक्षा के लिए, उनके रोजगार के लिए किस तरह का ब्लूप्रिंट जो है सेट किया हुआ है भाजपा द्वारा?
नहीं, केंद्र सरकार द्वारा तो सभी के लिए एक ब्लूप्रिंट तैयार किया गया है। खासतौर से महिलाओं के लिए मोदी जी का एक सॉफ्ट कॉर्नर शुरू से रहा है, क्योंकि उन्होंने जितनी भी स्कीमें अपनी लॉन्च की वो महिलाओं से रिलेटेड ही की। चाहे शौचालय की बात करूं, चाहे उज्ज्वला स्कीम की बात करूं, चाहे मुद्रा लोन की बात करूं, अलग अलग स्कीम, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करूं, या ये जो हमारे हेल्प हेल्प ग्रुप्स हैं डोमेस्टिक वायलेंस के, उनके लिए जो उन्होंने एनजीओज कर रही हैं काम, कहीं ना कहीं महिलाओं को कहीं भी कोई हानि ना पहुंचे, महिलाएं मान सम्मान की ज़िंदगी जिएं, उसके लिए मोदी जी काम कर रहे हैं। मगर जम्मू कश्मीर की राजनीति में अभी ऐसा कोई डिसाइड नहीं किया गया कि भाई इलेक्शन होंगे तो महिलाओं का क्या योगदान रहेगा, मगर संगठन जो चाहेगा, अगर महिलाओं को वो आरक्षण देना चाहेगा तो अच्छी बात है, मगर महिलाओं का जो फ़र्ज़ बनता है, महिलाओं का फ़र्ज़ है घर घर तक जाना, लोगों को समझाना, मोदी जी की स्कीम्स को बताना, मोदी जी ने हमारे लिए क्या किया, चाहे वो राम मंदिर की बात करूं, चाहे मैं धारा तीन सौ सत्तर पैंतीस से ख़त्म करने की बात करूं, तो मोदी जी ने इतने काम किए हैं, तो हम सभी महिलाओं का ये दायित्व बनता है कि घर घर तक जाएं और आने वाले दिनों में चुनाव जो हो।
घर घर तक जाने की बात आपने की है और ग्रामीण क्षेत्रों में गए भी है, लोगों को जो वहाँ पे महिलाएं हैं उनको अवेयर भी किया गया है। आपके लिए अगर पर्सनली बात की जाए तो भाजपा के मैनिफेस्टो में महिलाओं के लिए सबसे ऊपर प्रायोरिटी पे आप क्या कुछ रखेंगे? क्या कुछ आपको लगता है ऐसा कि महिलाओं को अभी भी फेस करना पड़ता है और अभी भी ज़रूरत है इसे स्ट्रांग बनाने के लिए?
अभी जो चुनावी दौर शुरू नहीं हुआ है, अभी ना ही हमारी डिक्लेरेशन हुई है कोई चुनाव को लेकर। अ, मुझे लगता है कि जब भी चुनाव होंगे तो अपने अध्यक्ष जी से बात करके जो महिलाओं के मुद्दे होंगे, खासतौर से चाहे डोमेस्टिक इश्यूज़ हैं या क्राइम अगेंस्ट फीमेल है, तो वो इश्यूज़ को लेकर हम कहीं ना कहीं उसमें कैसे तेज़ी लाई जाए उनके डिसीजंस को करने के लिए।
जब भी होते हैं इसको लेकर। इसमें महिलाओं को ही देखा जाएगा या इसमें पुरुषों को भी इंक्लूड किया जाएगा? क्योंकि इस चीज़ को भी हम डिनाई नहीं कर सकते हैं कि महिलाओं के साथ साथ पुरुष भी प्रताड़ना का शिकार होते हैं।
बिल्कुल पूजा जी, मैंने ये लगातार अपने बात में रखा भी है कि भाई ये ज़रूरी नहीं कि महिलाएं प्रताड़ना का शिकार हो रही हैं, इसमें पुरुष भी हो रहे हैं, मगर ज़्यादा जो है वो संख्या महिलाओं की है। और महिलाएं अभी तक, क्योंकि मेरे पास बहुत से ऐसे केसेस आते हैं जिसमें महिलाओं को अभी तक न्याय नहीं मिल पाया और न्याय प्रोसेस बहुत लेंथी है और महिलाएं हार कर अपने घर बैठ जाती हैं, कोर्ट का चक्कर लगाने में थक जाती हैं और एक डिसरिस्पेक्ट फील करती हैं कि मैं बार बार कोर्ट जाऊंगी तो लोग क्या कहेंगे। कहीं ना कहीं ये चीज़ें सुधारने की ज़रूरत है, पुरुषों को भी संज्ञान लेने की ज़रूरत है, मगर प्रायोरिटी पे, क्योंकि मैं महिला हूँ तो महिला को ही प्रायोरिटी पे रखूँगी, तो मुझे लगता है कि महिलाओं के लिए हम लोग करेंगे।
तो भाजपा किस तरह से आने वाले समय में लोगों के साथ खड़ी है और लोग किस तरह से भाजपा के साथ और ज़्यादा जुड़ेंगे, क्या एक संदेश सभी के लिए देना चाहेंगे आप?
भाजपा लगातार जब सरकार नहीं थी तब भी लोगों के साथ जुड़ी थी, प्रोटेस्ट करती थी, तवी का पुल बंद करती थी, जो भी हमारे खिलाफ, पब्लिक के खिलाफ कोई भी डिसीजन हमारी सरकार करती थी पहले की, कहीं ना कहीं उसका प्रोटेस्ट अगर करती थी, भाजपा ही करती थी। और लोग यकीन रखें, जम्मू की जनता या कश्मीर की जनता यकीन रखे कि जितने भी डिसीजंस पेंडिंग हैं, जो भी पब्लिक वेलफेयर के लिए होंगे, वो भाजपा ही करेगी और कोई सरकार नहीं करेगी।
तो साफ तौर से Rajni Sethi का कहना है कि लोगों की जितनी भी समस्याएं हैं, जितनी भी पेंडिंग डिमांड उनकी है, वो अगर कोई हल कर सकती है, उसका कोई समाधान निकाल सकती है, तो वो भाजपा सरकार है। आने वाला वक्त बताएगा कि किस तरह से भाजपा इस पर काम करती है। आप इस तरह से देखते रहे Young Bites. जर्नलिस्ट अभिषेक बड़ू के साथ मैं पूजा ठाकुर, Young Bites, जम्मू।